आज मैं pair me kala dhaga बांधने के अद्भुत फायदों के बारे में जानेंगे। दोस्तों नमस्ते, मैं अजीत यादव। पैरों में काला धागा क्यों बांधते हैं, लेकिन पैरों में काला धागा बांधने के फायदे जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और इस घंटी को भी ज़रूर दबा दें, जिससे हम कोई भी नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप देख पाएँ। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, काला धागा किसी भी तरह की एनर्जी को सोख कर बाहर नहीं निकलने देता। एक तरह जहां धागा बुरी नज़र से बचाता है और दूसरी तरफ यही धागा आपकी किस्मत बदल सकता है। काला धागा बांधने के वैज्ञानिक तौर पर भी काफ़ी फायदे हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बहुत सारी लड़कियां या लड़के पैर में काला धागा बांधते हैं और बार-बार बीमार होने वाले बच्चों को भी पैर में काला धागा बांधा जाता है तो वह बार-बार बीमार नहीं पड़ते हैं और यह एक अच्छा उपाय माना गया है। काला धागा बच्चों को बुरी नज़र से बचाता है। ज्योतिष शास्त्रों में शनि के दोषों से बचने के लिए काला धागा बांधने का जिक्र किया गया है। तो अगर आप काले धागे का प्रयोग करते हैं तो शनि दोष से भी आप बच सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। यह पंच तत्व है पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश। इनसे मिलने वाली शक्ति हमारे शरीर का संचालन करती है और इनसे मिलने वाली ही ऊर्जा से हम सभी सुविधाओं को प्राप्त कर सकते हैं। जब किसी इंसान को बुरी नज़र में हम लगती है तब इन पंच तत्वों से संबंधित सकारात्मक ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती, इसलिए गले, पैर या हाथ में काला धागा बांधा जाता है। काला रंग ऊष्मा का अवशोषक होता है, इसलिए काले रंग का धागा धारण करने से हमें बुरी नज़र नहीं लगती और काला धागा हमारे शरीर के लिए सुरक्षा का कवच माना जाता है। काले धागे का प्रयोग बहुत तरीकों से किया जाता है। कुछ लोग पैरों में बांधते हैं तो कुछ लोग हाथों में बांधते हैं और कुछ लोग माला के रूप में पहनते हैं, लेकिन सब तरीकों से धागा पहनने से हमें फ़ायदे ही होते हैं। यह हमें बुराइयों और कई बुरी शक्तियों से बचाता है। तो ये तो था pair me kala dhaga बांधने के अद्भुत फ़ायदे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।